हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको t shirt कलर करके बताने वाली हूँ। ये मेरी भतीजियों के पास में एक वाइट t shirt थी मैराथन वाली, तो इसी को आज मैं कलर करने वाली हूँ। और मैं ये मार्केट से रेड कलर लेके आई हूँ, तो ये सिर्फ मैं 10 रुपये का लेकर आई हूँ खुला। आपको भी मार्केट से इजीली कपड़ों को कलर करने वाला रंग मिल जाएगा, तो आप ले लेना। आप चाहें तो 10 रुपये का भी ले सकते हैं, और अगर आपको डार्क कलर चाहिए तो उस हिसाब से आप कलर की क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो मुझे लाइट कलर ही चाहिए, इसलिए इतना कलर इनफ होगा, तो आप देख लीजिएगा। तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको t shirt को लेना है और उसे पानी में अच्छे से 10 से 15 मिनट के लिए इसको भिगो के रख देना है, ताकि कपड़ा अच्छे से भीग जाए। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप में हम सबसे पहले एक पतीला लेंगे, स्टील का बर्तन लीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। और इसमें इतना पानी भरेंगे कि इसमें t shirt या जो भी कपड़ा हम इसे कलर करने वाले हैं वो आसानी से डूब जाए। इसके बाद में हमें इसे गर्म कर लेना है। जब पानी उबलने लगे, अच्छे से गर्म हो जाए, तो इसमें हम 2 से या फिर 1.5 चम्मच नमक डालेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना कितने आपको कपड़े कलर करने हैं। यहाँ पे मैं 1.5 चम्मच एक बार के लिए नमक डाल रही हूँ। और इसके बाद में फ्रेंड्स जब पानी में अच्छे से उबाल आने लग जाए ना, तब हमें उसमें कलर डालना है। और कलर डालने के बाद में हम 2 से 3 मिनट के लिए कलर को अच्छे से चला करके पका लेंगे। और जो t shirt को हमने पानी में भीगने के लिए रखा था उसे भी निचोड़ करके मैंने यहाँ पे रख लिया है। ये 10 मिनट के लिए ही केवल मैंने भिगोया है यहाँ पे। और आपको भी पानी से निकाल के इस तरह से रख लेना है निचोड़ के। और गीली t shirt को ही हमें इसे इस रंग के खोलते हुए पानी में डालना है और अच्छे से ऊपर से नीचे करते हुए चलाना है, ताकि कलर जो है अच्छे से t shirt में लग जाए। और कम से कम यहाँ पे आपको 15 से 20 मिनट के लिए पानी में इस कलर के साथ में ही t shirt को पकाना है। इससे क्या होगा कि आप जितना ज़्यादा अच्छे से खोलते हुए पानी में पकाएंगे उतना ज़्यादा t shirt का कलर डार्क होगा, मतलब पक्का होगा कलर। और बाकी कलर की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मुझे 25 मिनट हो चुके हैं t shirt के साथ में इस रंग को पकाते हुए, और अच्छे से t shirt ने कलर भी ले लिया है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी कि ज़्यादातर कॉटन के कपड़े ही कलर होते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग और कपड़े के अकॉर्डिंग ही कलर लेकर आएँ। तो इस तरीके से कपड़े को हम निकाल करके सीधे रंग में से और सादे ठंडे पानी में डालेंगे, इस तरीके से डिप करेंगे। यहाँ पे ठीक से वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाया, इसलिए मैं माफ़ी चाहूँगी। तो मैंने बस सीधे ये किया है कि पतीले में से t shirt को निकाल करके और सादे बाल्टी का जो सादा पानी था उसमें मैंने इस t shirt को डिप किया है। और जो भी, क्योंकि इसका एक्स्ट्रा कच्चा कलर होगा वो इस पानी में निकल जाएगा और t shirt का कलर हमारा डेली छूटेगा नहीं।
तो इस तरीके से हमें जो भी कलर निकालने के बाद 2 से 3 मिनट बाद में इससे अच्छे से निचोड़ करके और कहीं छाया में सुखा देना है। यहाँ पे फ्रेंड्स ध्यान रखना है कि t shirt रंगने के बाद आपको धूप में नहीं सुखाना है, बिल्कुल छाया में सुखाना है। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा कलर आया है, लग ही नहीं रहा है कि ये वही t shirt है और जैसा मैं चाहती थी सेम वैसा ही कलर आया है और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो इस तरीके से आप कलर कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा है मेरा वीडियो। और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो सूखने के बाद कुछ इस तरह का कलर लग रहा है t shirt का और बहुत अच्छा लग रहा है। इसके साथ ही मैंने कुछ पुरानी t shirt को भी कलर कर दिया था, आप भी ऐसा कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए। Thank you so much.